जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं इस वर्ष 2022 में निर्जला एकादशी का व्रत कब रहेगा, यानी 10 जून या 11 जून 2022 को रहेगा। तो मित्रों, आज आपको हम बताएंगे निर्जला एकादशी का व्रत आपको किस प्रकार से करना चाहिए जिससे कि इस व्रत का पूर्ण फल आपको प्राप्त हो सके। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो वर्ष की सभी 24 एकादशियों में से निर्जला एकादशी सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानी गई है। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को निर्जला एकादशी कहते हैं। तो बिना पानी के व्रत को निर्जल व्रत कहते हैं और निर्जला एकादशी का उपवास किसी भी प्रकार के भोजन और पानी के बिना किया जाता है। तो अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार निर्जला एकादशी का व्रत मई अथवा जून के महीने में आता है। हिंदू पंचांग के अनुसार निर्जला एकादशी का व्रत इस बार ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को यानी दिनांक 10 जून 2022 को शुक्रवार के दिन प्रातःकाल सात बज के पच्चीस मिनट पर एकादशी तिथि आरंभ होकर के अगले दिन यानी शनिवार दिनांक 11 जून 2022 को शाम के पाँच बज के पैंतालीस मिनट तक एकादशी तिथि रहेगी। तो उदयात तिथि के अनुसार शनिवार के दिन यह व्रत रखना उत्तम रहेगा और अगले दिन इसका पारण करना चाहिए। तो निर्जला एकादशी की पूजा विधि इस प्रकार से है। इस दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठ करके स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर लेवें। इसके बाद सूर्योदय के समय सूर्य देवता को तांबे के पात्र से जल अर्पित करें। इसके बाद पीले वस्त्र धारण करके भगवान विष्णु जी की पूजा करें। भगवान विष्णु जी को पीले पुष्प, पंचामृत, तुलसी दल अर्पित करें। इसके बाद श्री हरि और माता लक्ष्मी जी के मंत्रों का जाप करें या विष्णु सहस्त्रनाम या लक्ष्मी सहस्त्र नामावली का पाठ आप कर सकते हैं। इसका अनंत गुणा फल आपको मिलेगा। और आज के दिन वैसे तो निर्जल उपवास करना उत्तम रहता है, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर जलीय आहार, फलाहार आदि आप ले सकते हैं। तो किसी निर्धन व्यक्ति को जल, अन्न, वस्त्र या जूते, छाते आदि का दान करना इस दिन महत्वपूर्ण होता है। इनका अनंत गुणा फल मिलता है। निर्जला एकादशी का महत्व धर्म ग्रंथों में इस प्रकार से बताया है। निर्जला एकादशी पर निर्जल रह करके भगवान विष्णु जी की आराधना की जाती है। यह व्रत रखने से साल भर की सभी 24 एकादशियों का फल प्राप्त हो जाता है और भगवान विष्णु जी की कृपा मिलती है। तो भीम ने एकमात्र इसी उपवास को रखा था और वे मूर्छित हो गए थे, इसीलिए इसे भीमसेनी एकादशी भी कहते हैं।
वैसे तो हर व्रत धैर्य और संकल्प का प्रतीक होते हैं, लेकिन निर्जला एकादशी के व्रत में कुछ विशेष बात, बातों पर ध्यान देना अति आवश्यक है। विशेष नियमों का पालन इसमें करना होता है। व्रत रखने वाले लोगों को सुबह सूर्योदय से पहले उठ करके स्नान करना चाहिए। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की आराधना करना चाहिए, पूजा करना चाहिए। एकादशी का व्रत बिना जल के आपको करना चाहिए। इस दिन पूरे दिन दिन भर भूख और प्यास पर धैर्य आपको धारण करना चाहिए। एकादशी का व्रत रखने वालों को अपनी वाणी पर भी धैर्य रखना चाहिए। क्रोधपूर्ण वाणी का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। किसी से अनावश्यक विवाद आपको नहीं करना चाहिए। तो पूरे दिन भर निर्जला एकादशी का व्रत रखने वालों को ब्रह्मचर्य का पालन भी करना चाहिए। nirjala Ekadashi के दिन दान पुण्य का विशेष महत्व होता है। अतः गर्मी में काम आने वाली चीज़ों का दान करना अति उत्तम होता है। इसका अनंत गुणा फल मिलता है। व्रत रखने वाले व्यक्ति को जल से भरा हुआ कलश, खड़ाऊ, छाता, खीरा, ककड़ी आदि का दान मनोवांछित फल प्राप्त करवाता है। और इस दिन विशेष करके पीले वस्त्र धारण करके भगवान विष्णु जी की पूजा करके व्रत का संकल्प आपको लेना चाहिए। इस एकादशी को भीमसेनी एकादशी भी कहा जाता है। nirjala Ekadashi व्रत सभी एकादशियों में से सबसे बड़ी एकादशी मानी जाती है। इस दिन बिना जल के पूरे दिन व्रत रखना चाहिए। इसका महापुण्य फल प्राप्त होता है। और इस दिन भगवान विष्णु जी को पीले रंग की वस्तुएं अर्पित विशेष रूप से करना चाहिए। माता लक्ष्मी जी के मंत्रों का जाप करना भी अत्यंत शुभकारी होता है। इस दिन अन्न और फलों का सेवन नहीं किया जाता है। मान्यता ऐसी है कि इस व्रत को जो भी स्त्री पुरुष विधि पूर्वक करते हैं, उन पर भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहती है। इस व्रत को सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला व्रत माना गया है। आप भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी को इस दिन पीले रंग की वस्तुओं का ही भोग अर्पित करें, इससे अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होगी। nirjala Ekadashi को सबसे बहुत ही कठिन व्रत में से एक व्रत माना गया है। इस व्रत में पानी पीना वर्जित होता है, इसलिए अगर आप बीमार आदि हैं तो इस व्रत को करने से आपको परहेज करना चाहिए। तो व्रत के बाद पारण में आपको तामसिक मांसाहारी भोजन आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। कोई भी तामसिक वस्तुओं का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। और मदिरा सेवन समेत अन्य नशे से भी आपको इस दिन दूरी बनाए रखना चाहिए। इस दिन सात्विक आहार ही आपको लेना चाहिए। पारण वाले दिन सात्विक वस्तुओं का भोग भगवान को अर्पित करना चाहिए और स्वयं भी उसे आपको ग्रहण करना चाहिए। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।